वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार दोस्तों, exam preparation के यूट्यूब चैनल पर मैं प्रियंका एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ। और आज की क्लास में हम लोग अपने जो पिछले टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे, भारत के द्वीप समूह। इससे पहले मैंने आपको पढ़ाए थे Andman Nicobar और उसको पूरा कंप्लीट करा दिया था मैप के साथ भी। तो आज जो बचे हुए द्वीप हैं, ये हमने जो पढ़े थे, ये आपने पढ़ा कि Bay of Bengal में कौन-कौन से द्वीप समूह हैं। इसके बाद हमें पढ़ना है अरब सागर में जो स्थित है द्वीप समूह उनको। अगर आप न्यू हैं इस चैनल पर तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये क्लास डेली दोपहर एक बजे आती है। इसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है चैनल पर, आप विजिट करेंगे आपको मिल जाएगी। और इसके साथ में रात को नौ बजे मैं प्रैक्टिस कराती हूँ, तो आप मेरे साथ जुड़ करके टेस्ट सीरीज सॉल्व कर सकते हैं। दोनों क्लास इंपॉर्टेंट है। अगर आप यूपीपीएससी के किसी भी एग्जाम को टारगेट कर रहे हैं तो दोनों क्लास आप कर सकते हैं। प्लेलिस्ट बनी हुई है, विजिट करेंगे मिल जाएगी। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। तो द्वीप समूह में हम लोगों ने Andman Nicobar पढ़ लिया था, आज Lakshadweep पढ़ेंगे और जो बाकी बचे हुए द्वीप हैं उनको भी एक साथ कवर कर लेंगे। तो सबसे पहले है Lakshadweep समूह। इस समूह में Lakshadweep आता है और मिनिकॉय नामक जो द्वीप समूह है ये सारे के सारे इसमें शामिल किए गए हैं। केरल राज्य का जो समुद्री तट है इससे आप देखेंगे 280 से 480 किलोमीटर तक ये Lakshadweep समूह फैले हुए हैं। Lakshadweep समूह के सारे के सारे जो द्वीप हैं ये प्रवाल निक्षेप से बने हुए हैं। इस द्वीप समूह में कुल 36 द्वीप पाए जाते हैं, जिनमें से 11 द्वीपों पर इंसानी बसावट पाई जाती है। सबसे पहले समझिए प्रवाल क्या है। तो प्रवाल होता है जो मूंगा होते हैं, मूंगा एक तरह के जीव होते हैं। ये मूंगा एक के ऊपर एक इकट्ठा होते रहते हैं, एकत्रित होते रहते हैं। इनकी जो खोल होती है वो कैल्शियम की बनी होती है। इसी तरह से आप देखेंगे जैसे आपने घोंघा वगैरह देखा है ना, उसके ऊपर कवरिंग होती है। मैं एक रफ आपको आइडिया दे दे रही हूँ। तो जैसे कि ये है एक मूंगा, इसके ऊपर दूसरा आता है, तीसरा आता है, ऐसे आकर के ये जमते रहते हैं एक दूसरे पे। फिर इनके अंदर का जीव जब नहीं बचता है तो ये केवल खोखली चीज़ें बचती हैं और इन्हीं से बना हुआ ये प्रवाल निक्षेप इन्हीं को बोलते हैं और इन्हीं से ये द्वीप बने हुए हैं। सोचिए तो Lakshadweep इन्हीं प्रवाल भित्तियों से बना हुआ है। और यहाँ पर आप देखेंगे ग्यारह द्वीपों में से आपने देखा है जो छत्तीस द्वीप हैं टोटल, उनमें से केवल ग्यारह द्वीप ऐसे हैं जहाँ पर इंसान बसे हुए हैं। अर्थात सारे जो द्वीप हैं उन पर जीवन नहीं है अभी, उन पर सभी लोग नहीं रह रहे हैं, केवल ग्यारह द्वीपों पर बसे हुए हैं। आगे देखते हैं, जैसे हम लोगों ने देखा था Andman Nicobar को टेन डिग्री चैनल सेपरेट कर रहा था, यहाँ पर भी Lakshadweep के जो द्वीप हैं, ये सारे समूह के जो द्वीप हैं ये भी सेपरेट होते हैं इसी तरह के चैनल से। एक एक करके उनको भी देखेंगे। तो ये पॉइंट बता रहा है Lakshadweep समूह के सारे द्वीपों को भी अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की तरह ही टेन डिग्री चैनल द्वारा विभाजित किया गया है। इस द्वीप समूह के समुद्री तट तूफानी समुद्र तट हैं। देखिए Lakshadweep में और भी आपको समझना है। पहले तो है Lakshadweep एल, फिर है मिनिकॉय, दूसरा है मालदीव। इतना समझ में आया? तो हमने सबसे पहले पढ़ा मालदीव जो है ये नीचे आएगा, फिर ये मिनिकॉय है और Lakshadweep है। तो Lakshadweep और मिनिकॉय के बीच और यहाँ मालदीव और मिनिकॉय के बीच, इनके बीच यहाँ पर है आठ डिग्री चैनल। मिनिकॉय और Lakshadweep के बीच है नौ डिग्री चैनल और Andman Nicobar के बीच कौन सा था? टेन डिग्री चैनल। तो आठ, नौ और दस ये तीनों आपको याद रखना है चैनल। पहला तो मालदीव और मिनिकॉय के बीच आठ डिग्री और मिनिकॉय और Lakshadweep के बीच में नौ डिग्री और दस डिग्री किसके बीच में? Andman और Nicobar के बीच। इतना क्लियर हो गया? चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे पढ़ना है, एटॉल जो प्रवाल भित्ति का एक प्रकार होता है, ये अंगूठी या घोड़े की नाल की आकृति का होता है। एटॉल उच्च जैव विविधता के क्षेत्र हैं और द्वीप के चारों प्रवाल भित्तियां इनमें पाई जाती हैं जिन पर नारियल के वृक्ष हैं। तो एटॉल जो है, एटॉल के बारे में बताया जा रहा है। नेक्स्ट है कवारती। कवारती Lakshadweep की राजधानी भी है। अगाती यहाँ का एकमात्र द्वीप है जहाँ पर हवाई अड्डा है, तो अगाती के बारे में भी याद रखना है। इसका एक और द्वीप है एंड्रोथ द्वीप, ये इस समूह का सबसे बड़ा द्वीप है। नारियल यहाँ एकमात्र कृषि उत्पाद है, मत्स्य पालन भी होता है, ये मुख्य पेशा है यहाँ पर। और टूना जो फिश होती है यहाँ पकड़ी जाने वाली प्रमुख मछली है। यहाँ स्थित है पिट्टी द्वीप, इसको पक्षी अभ्यारण्य घोषित किया गया है पिट्टी द्वीप को। यहाँ की लगभग चौरानबे प्रतिशत जो जनसंख्या है ये मुस्लिम है, जो सुन्नी संप्रदाय से संबंध रखते हैं। तो सुन्नी संप्रदाय के ज़्यादातर मुस्लिम यहाँ पाए जाते हैं। यहाँ की भाषा अब याद कीजिए क्या है, ये है मलयालम, लेकिन मिनिकॉय को छोड़कर। मिनिकॉय में मलयालम नहीं बोली जाती, बाकी सब जगह मलयालम बोली जाती है। और मिनिकॉय में महल भाषा बोली जाती है। महल भाषा मूलतः मालदीव की भाषा है जो यहाँ पर बोली जाती है। Lakshadweep का जो दक्षिणतम द्वीप है मिनिकॉय, यह भी मैंने आपको बताया था नौ डिग्री चैनल द्वारा जो शेष द्वीप हैं उनसे सेपरेट होता है। आगे देखिए जो Lakshadweep और मालदीव हैं ये आठ डिग्री चैनल से विभक्त होते हैं। और अभी मैंने आपको बताया था Lakshadweep का जो दक्षिणतम द्वीप है वो मिनिकॉय है, जो कि क्या होता है नौ डिग्री चैनल से शेष द्वीपों से अलग होता है। तो Lakshadweep और मिनिकॉय के बीच नौ डिग्री चैनल है। फिर मिनिकॉय जो कि भाग है Lakshadweep का, इससे मालदीव के बीच में आठ डिग्री चैनल है। ग्यारह डिग्री अक्षांश के सहारे Lakshadweep को दो भागों में विभक्त किया गया है। उत्तरी भाग को बोलते हैं अमीनी द्वीप और दक्षिण भाग को कन्नानोर बोलते हैं। एक बार फिर से देख लीजिए, उत्तरी भाग को अमीनी द्वीप बोलते हैं और दक्षिण भाग को कन्नानोर बोलते हैं। भारत के केरल के मालाबार तट के पास Lakshadweep स्थित है और Lakshadweep समूह छोटे प्रवाल द्वीपों से बना है। पहले इन्हें मकाद्वीप, मिनिकॉय, अमीन द्वीप इनके नाम से जाना जाता था, लेकिन 1973 में इसका नाम रखा गया Lakshadweep.
Lakshadweep के सबसे उत्तरी द्वीप समूह को अमीन द्वीप और दक्षिण को अभी मैंने बताया मिनिकॉय वाले भाग में रखा गया है। मिनिकॉय शेष द्वीपों से 9 डिग्री चैनल द्वारा पृथक होता है। Lakshadweep का दूसरा सबसे बड़ा द्वीप भी है जो कितना है 4.80 वर्ग किलोमीटर। कवारत्ती जो है Lakshadweep की राजधानी है, कवारत्ती द्वीप पर है। Lakshadweep का जो सबसे बड़ा द्वीप है वो एंड्रोथ है, या इसको एंड्रोथ भी बोलते हैं। इसका आप देखेंगे कितना है एरिया, ये 4.90 वर्ग किलोमीटर है। एलिफेंटा एक द्वीप है, ये मुंबई स्थित गेटवे ऑफ इंडिया से 10 किलोमीटर दूर है। तो एलिफेंटा आइलैंड भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट सालसीट भी याद रखना है। ये जो सालसीट द्वीप है भारत के पश्चिम तटीय महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। मुंबई और जो ठाणे नगर है वो इसी द्वीप पर है। आपसे कभी भी प्रश्न पूछा जाए मुंबई और ठाणे किस द्वीप पर है तो याद रखेंगे ये सालसेट द्वीप है। तो Andman Nicobar अभी तक मैंने पढ़ा दिया आपको, Lakshadweep भी आज कवर कर दिया है। अब इसके अलावा जो छोटे-छोटे द्वीप हैं जिनके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए वो मैं आगे बताने वाली हूँ। अन्य द्वीपों में सबसे पहला जो द्वीप पढ़ना है वो श्री हरिकोटा द्वीप है। ये जो पुलीकट झील है तो सबसे पहले पता होना चाहिए पुलीकट झील है कहाँ, तो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बॉर्डर पे है ये झील। तो इसके जो अगले भाग पर स्थित द्वीप है उसका नाम है श्री हरिकोटा द्वीप, और ये भी देखिए प्रवाल निर्मित द्वीप है। श्री हरिकोटा भारत के पूर्वी तट पर आंध्र प्रदेश में पुलीकट झील के समीप स्थित है और यह द्वीप जो है ये पुलीकट झील को बंगाल की खाड़ी से पृथक करता है। यहाँ भारत का उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र है जिसका नाम है सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र। तो ये हो गया श्री हरिकोटा। नेक्स्ट है पंबन द्वीप। ये मन्नार की खाड़ी में भारत और श्रीलंका के बीच स्थित है। एडम ब्रिज इसी का भाग है। तो पंबन द्वीप भी हो गया। फिर है न्यूमूर द्वीप। ये द्वीप बंगाल की खाड़ी में बांग्लादेश और भारत की सीमा पर है। दोनों देशों के बीच इसको लेकर के विवाद बना है कि ये किसका भाग है। गंगा के मुहानों पर आप देखेंगे जो गंगा का मुहाना है इस पर मलबे के निक्षेप से ये बना है और ये नवीन द्वीप है, पहले नहीं था, ये नया बना हुआ है, इसीलिए इसको लेकर के बहस है, विवाद है कि ये किसका भाग है। तो ये भारत और बांग्लादेश की सीमा पर स्थित एक द्वीप है न्यूमूर द्वीप। अगला द्वीप है अब्दुल कलाम द्वीप। व्हीलर द्वीप के नाम से भी जाना जाता है और इसका नाम बदलकर कर दिया गया है अब्दुल कलाम द्वीप। ये द्वीप महानदी और ब्रह्मपुत्र का जो मुहाना है 150 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इसका पुराना नाम व्हीलर था और अब क्या नाम रख दिया गया है अब्दुल कलाम द्वीप। अगला है माजुली द्वीप। ये बहुत बार आपसे पूछा भी गया है और इम्पॉर्टेंट कैटेगरी का आइलैंड है क्योंकि ये नदी द्वारा निर्मित है। तो माजुली द्वीप जो है विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, पहला तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। असम में जब ब्रह्मपुत्र नदी फ्लो होती है तो उसके द्वारा ये निर्मित किया गया है। यहाँ की जनसंख्या सघन है और माजुली को असम का 33वां जिला घोषित किया गया है। इसके साथ ही या देखेंगे देश का पहला नदी द्वीपी जिला भी बन गया है।
अगला पॉइंट राम सेतु से है कि तमिलनाडु में स्थित है राम सेतु। ये प्रारंभ होकर श्रीलंका के मन्नार द्वीप जो है वहाँ तक फैला हुआ है एक श्रृंखला के रूप में, और यह उथले जलीय भाग के रूप में विस्तारित है, जिसका नाम है ये जो राम सेतु बना हुआ है। अभी हम लोगों ने मन्नार द्वीप भी देख लिया था, ठीक है, एडम्स ब्रिज देखा था। तो अब अरब सागर के द्वीप समूह के बारे में कुछ जानकारी दी गई है, वो देख लेते हैं। इसमें जो ऑफशोर आइलैंड है इनको अपतटीय द्वीप बोलते हैं। गंगा के डेल्टा प्रदेशों, भारत के पूर्वी और पश्चिमी तटों तथा मन्नार की खाड़ी के बीच बहुत सारे द्वीप हैं और इन द्वीपों में आप देखेंगे पिरम है जो खंबात की खाड़ी में है, मैसला है काठियावाड़ में, दीव, बैदा, नोरा, पिरतन, करुणभार कच्छ तट पर हैं। इसमें खडिया बेट भी है, अलिया बेट है, नर्मदा और तापी के मुहाने पर, सेंट मेरी है मंगलौर तट के पास, अंजी दीव है गोवा तट के पास, वाइपिन और कोच्चि के पास है। शॉर्ट और जो व्हीलर है ये महानदी ब्राह्मणी के मुहाने के पास है। न्यूमूर और जो गंगा सागर है गंगा डेल्टा में स्थित है। ये कुछ भारत के प्रमुख द्वीप हैं जिनकी स्थिति आपको बताई गई है, इससे ज़्यादा आपसे नहीं पूछा जाएगा इनकी स्थिति के अलावा। तो सारे द्वीप देखिए और उनकी स्थिति कहाँ है। मैच द फॉलोइंग में अगर प्रश्न आता है तो अब दिक्कत नहीं होनी चाहिए, या फिर स्टेटमेंट में भी। और जो कोरी क्रीक है अथवा निवेशिका एक ज्वारी क्रीक है, भारत और पाकिस्तान के मध्य जो विवादित है सर क्रीक, ये कच्छ के रण में स्थित छियानबे किलोमीटर लंबा जली अर्थात दलदली क्षेत्र है। यह भारत के गुजरात और पाकिस्तान के सिंध प्रांत को अलग करता है। मुख्य विवाद है कच्छ और सिंध के बीच समुद्री सीमा के निर्धारण को लेकर। फिलहाल इस पर भारत का कब्जा अभी भी बना हुआ है। द्वीप पर निर्मित भारत का सबसे बड़ा नगर जो है वो मुंबई है। पोर्ट ब्लेयर का जो कुल क्षेत्रफल है मुंबई के क्षेत्र से अधिक है। पोर्ट ब्लेयर है क्या, वो राजधानी है, किस पर है, Andman Nicobar पे है, मैंने पढ़ाई थी। लेकिन उससे भी बड़ा आप देखेंगे अगर द्वीप पर स्थित नगर है वो मुंबई है, परंतु नगरीय क्षेत्र की दृष्टि से मुंबई का जो क्षेत्रफल है वो पोर्ट ब्लेयर के क्षेत्रफल से ज़्यादा है। ये आप फैक्ट देखते चलिए। कुछ द्वीप की लिस्ट दी गई है आपको, इनको देख लीजिए और इनकी अवस्थिति दी गई है। जैसे कि पहला द्वीप है वेयंत शयोधर, ये कच्छ की खाड़ी में है। दूसरा है पिरम, ये खंबात की खाड़ी में है। अद्दू एटॉल है मालदीव का दक्षिणतम एटॉल है। दूसरा आपको देखना है इस लिस्ट में द्वारका है, यह अरब सागर की खाड़ी में स्थित है द्वीप, और एक द्वीप है ये काठियावाड़ तट पर है। तो ये कुछ छोटे-छोटे और द्वीप हो गए। तो ये सारे द्वीप अब तक जितना भी पढ़ना था वो पूरा मैंने इसमें कर दिया है। पिछला वाला वीडियो भी आपको देखना और ये वाला भी। और कोशिश की है मैंने आवाज़ तेज़ करने की, आप लोग प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा अभी भी आवाज़ आपको स्लो आ रही है या फिर नॉर्मल हो गई है। अगर स्लो है तो फिर मैं और कोशिश करती हूँ, कल से आपकी जो वॉइस वाली प्रॉब्लम है वो ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा कोई भी प्रॉब्लम है या कोई भी सुझाव है आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अपनी क्लास अब प्रॉपर लेते रहिए, पढ़ाई बेहतर ढंग से कर लीजिए, क्योंकि अब होली भी निपट चुकी है, अब आपके पास एक्सक्यूज़ बनाने के लिए कुछ भी नहीं है और एग्ज़ाम अपने टाइम से होगा। तो आप पढ़ाई अच्छे से कीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अदर वीडियोस के लिए नोटिफिकेशन के लिए आपको बेल आइकन प्रेस करना है, जिससे आसानी से आपको पता चल सके कि कौन सा वीडियो अब आया है। अब देखिए INDIAN GEOGRAPHY में हम लोग अब ड्रेनेज पैटर्न पे बढ़ने वाले हैं, ड्रेनेज सिस्टम आपका कवर करने वाले हैं। अब ये जो छोटे छोटे टॉपिक इधर के थे वो कवर हो चुके हैं, ठीक है। तो अब हम लोग ड्रेनेज पैटर्न, फिर क्लाइमेट, वेजिटेशन, सॉइल, ये सब कंप्लीट करेंगे, फिर छोटे छोटे टॉपिक, बस पूरी INDIAN GEOGRAPHY सोचिए कंप्लीट हो जाएगी। तो आप देखिए कितने समय में आप कैसे कर पा रहे हैं। जिन्होंने भी पिछला नहीं पढ़ा है वो प्लेलिस्ट फॉलो कर लें और जल्दी से जल्दी आप अपने सब्जेक्ट को कंप्लीट करें, क्योंकि साइंस के क्वेश्चन भी लगभग आधे हो गए और वो कंप्लीट करा के मैं फिर आ जाऊंगी ज्योग्राफी के क्वेश्चंस पे। तो इसी तरीके से आप दो-दो सब्जेक्ट लेकर के चलिए। मैं मिलती हूँ अगली क्लास में, तब तक के लिए आप अच्छे से प्रिपेयर करते रहिए। मिलती हूँ अगली क्लास में, धन्यवाद।